उत्री परदेश में मधुपुर नाम का एक नगर है वहाँ मधुशेन नाम का एक राजा था विशेशुक भोक वाले उस राजा मधुशेन को एक तीन सतनों वाली कन्या उत्पन हुई तीन सतनों वाली कन्या की उत्पति सुनकर राजा ने कंचुकियों से कहा भाई इस त्री सतने कन्या को दूर जंगल में ले जाकर छोड़ दो कोई जानने भी ने पाए यह सुनकर कंचुकियों ने कहा महराज यह तो मालूम है ही कि तीन सतनों वाली कन्या अनिष्ट करने वाली होती है फिर भी ब्रहमन बुलाकर उसे पूछ लेना चाहिए जिससे दोनों लोग बने रहें क्योंकि जो बराबर दूसरों से पूछता रहता है सुनता रहता है और यह थार्थ बाते धार्ण करता रहता है उसकी बुद्धी सुर्य की किर्णों से कमलीनी की तरह बराबर बढ़ती रहती है और भी जानकार मनुश्य को सदा पूछते रहना चाहिए प्राचिन काल में राक्सस राज द्वारा पकड़ा हुआ भी एक ब्रहमन पूछने के कार ब्रहमन छूट गया राजा ने पूछा यह कैसे कंचिके ने कहा किसी जंगली प्रदेश में चंड कर्मा नाम का एक राक्षस रहता था एक बार वह जंगल में घूम रहा था कि उसे एक ब्रहमन मिला वह उसके कंदे पर कूद कर बैठ गया और बोला अरे आगे आगे चलो ब्रहमन भी बहुत डर गया वह उसे कंदे पर लेकर चलने लगा रास्ते में कमल की पंखुरिय के समान कोमल राक्षस के पैरों के तलवे को देखकर ब्रहमन ने पूछा भाई आपके पैर क्यों इतने कोमल है राक्षस बोला भाई मैंने वर्थ रखा है कि गीले पैरों से का सपर्ष नहीं करता यह सुनकर ब्रहमन अपने छुटकारा पाने का उपाय सोचता हुआ एक शरौर के किनारे पहुंचा वहां पहुंचने पर राक्षस ने कहा जब तक मैं शनान और देव पूजा करके नहां तब तक तुम इस तान से कई अन्यतर मत जाना यह कहकर राक् मैं जल्दी से भागू जिसे भी गिले पैर मेरे पीछे ने आ सके ब्रहमन ने वैसा ही किया वर्त तूटने के डर से राक्षस भी उसके पीछे नहीं गया इसलिए सब कहते हैं कि जानकर आदमी को भी दूसरे से पूछते रहना चाहिए बड़े राक्षस से भी पकड़े ज ब्रहमनो मेरे यहां त्री सतनी कन्या का जनम हुआ है इसकी शाणती का कोई उपाय है या नहीं ब्रहमनो ने कहा देव सुनिये मनुश्य के यहां कम अथ्वा अधिक अंगो वाली जो कन्या पैदा होती है वे अपने पती और सील का नास करती है इन मेंसे भी अगर तीन सतनो वाली कन्या अपने पिता की नजर पड़े तो अगर तुरंत अपने पिता का नास कर देती है इसमें शंधे नहीं इसलिए इस लड़की को आपको नहीं देखना चाहिए अगर कोई इस कन्या के साथ भुभा करे तो उसे इस कन्या को देकर देश से बाहर कर दीजिए ऐसा करने से आपके दोनों लोग सुधरेंगे उनकी यह बात सुनकर राजा ने डंके की चोट पर मुनादी करा दी लोगों इस त्री सतनी कन्या के साथ जो कोई ब्याह करेगा उसे एक लाख सुण मुद्रा उसी समय मिलेगी और उसे देश भी छोड़ना पड़ेगा मुनादी किये हुए भहुत दिन बीट गए फिर भी उस कन्या को लेने को कोई तियार ने हुआ वहें जवान होने तक छिपेस्तान में रहेकर यतन पुर्वक पल पोस कर बढ़ने लगी उसी नगर में कोई अंधा रहता था उसका मन्थरक नाम का एक कुबड़ा आगे लकड़ी पकरने वाला था उन दोनोंने डुगी सुनकर हापस में विचार किया भागया बस कन्या मिलती हो तो हमें डुगी रोकनी चाहिए जिससे सोना मिले और उसके मिलने से हमारी जिन्द की सुक से कटे उसके नयके दोस से कही मैं मर गया तो भी दरिदरता से पैदा हुई उस तकलीप से छुटकरा मिल जाएगा कहा है कि लज्जा, शन्हे, वानी की मिठास, बुद्धी, जवानी, इस्त्रियों का साथ, अपनों का प्यार, दुख की हानी, विलाश, धरम, तंदरुस्ती, ब्र और आचार विचार ये सब बाते, मनुश्य का पेट रूपी गढ़ा, जब अन से भढ़ा होता है, तब ही संभव हैं, यह कहकर उस अंधे ने मुनादी करने वाले को रोक दिया, और कहा, मैं उस राज करन्या से विवहा करूंगा, यदि राजा मुझे उसे देतो, बाद मे राज करमचारियों ने जाकर राजा से कहा, देव, किसी अंधे ने मुनादी रोकती है, इस बारे में क्या करना चाहिए, राजा ने कहा, अंधा हो, बहरा हो, कोडी हो, या चांडाल हो, कोई भी हो, यदि राज करन्या लेना चाहता है, तो उसे एक लाक सुन मुद्राय के स देश निकाला दिया जाएगा, राजा ने आग्या दे दी, राजपुर्शों ने नदी के किनारे ले जाकर, एक लाक सुन मुद्राय के साथ, त्री सतनी कन्या का उस अंधे के साथ विभा कर दिया, और उसे जलियान जहाज पर बैठा कर, केवटों से कह दिया, केवटों व ऐसा ही किया, उन्होंने जहाज में बैठा कर, उसे विदेश में ले जाकर, एक नगर में पहुंचा दिया, केवटों के दिखाने पर, रुपे से उसने एक सुन्दर महल खरीद लिया, और तीनों बड़े अराम के साथ, वहापने जिन्दगी का समय बिताने लगे, केवल अ कुछ ही दिनों में, कुबडे के साथ, राज कन्या का अनुचित संबद स्थापित हो गया, यह ठीक ही कहा गया है कि, यदि आग सीतल हो जाए, चंदरमा जलाने वाला बन जाए, समुंदर का पानी मीठा हो जाए, तब इस्तियों को स्तितव हो सकता है, कुछ दिन बीतने प कहीं से ढूंड कर तुम विश ले आओ, उसे दे कर मैं इसका काम तमाम कर दूँ और सुखी बनूँ, दूसरे दिन घूमते हुए, कुबडे को एक मरा हुआ, काला साप मिला, उसे लेकर परशन मन से घर वापस लोटा, और तिरी सतनी से भोला, सुन्दरी, यह एक काला साप मिल गया है, इसे टुकडे टुकडे काटकर, खुब अधिक सोंट मिर्च डालकर, अच्छे स्वादगा बना डालो, उस अंधे को मचली का मास बताकर, इसे खिला दो, इसे खाते ही मैं खतम हो जाएगा, क्योंकि उसे मचली का मास सदा बहुत रूचिकर लगता है, यह कहकर मंत्रक बाहर चला गया, तिरिस तनी ने तुरंत आग जलाई, और काले साप को टुकडे टुकडे काटकर, उसमें मठा डालकर, चढ़ा दिया, और घर के दूसरे कामों में व्यस्त होने के करण, अंधे के पास आकर, विने के साथ कहा, आरिये पुतर, आज तुमें बहुत अधिक पसंद आने वाली मचली का मास मैंने मंगा रखा है, तुम हमेश्या उसके बारे में पुछते थे, उसे मैंने पकाने के लिए आग पर चढ़ा दिया है, मैं जब तक दूसरे कामों को निप्टा लूँ, तब तक तुम कर्ची लेकर फोड़ी देर उसे चला दो, यह सुनकर अंदा बहुत खुश हुआ, वहें जीव चाटते हुए तुरंत पलंग से उटक पैठा और कर्ची लेकर उसे चलाने लगा, मचली का मास समझ कर कढ़ाई में चलाते हुए उस अंदे की आखों पर चाया हुआ काला परदा, साथ की विशेली भाब की गर्मी से गलने लगा, उसे तुरंत बहुत लाब मालूम होने लगा, फिर तो उसने खुप फैला फैला कर आखों में उसकी भाफली, इस तरह थोड़ी देर में उसकी आखे जब एकदम साफ हो गई, तो उसने देखा कि कढ़ाई में क्यों मठ्ठा हैं और उसमें काले साप के छोटे छोट टुकडे पक रहे हैं, तब उसने सोचा, अरे इसने क्यों मुझे मशली का मास बताया, यह तो काले साप के टुकडे है, ओ, मैं इसका अच्छी तरह पता लगा लूँ कि इस त्री सतनी का मुझे मारने का यह इरादा है या कूबडे का, या किसी दूसरी ने तो ऐसा नहीं क किया है, इस तरह की बाते सोचता हुआ, वैं अपने इरादे को छिपा कर, पहले की तरह अंधा बनकर उसे चलाता रहा, इसी बीच कुबड़ा भार से आ गया, उसे किसी का कोई डर तो था नहीं, आते ही त्री सतनी को आलिंगन यह चुमनादी करने लगा, उस अंधे ने मारने का कोई हथ्यार नहीं दीखा, तो वहें, क्रोध से व्याकुल होकर, पहले की तरह अंधा बनकर, उन दोनों की सया के पास गया, वहां जाकर, उसने मजबूती के साथ, कुबड़े के दोनों पैरों को पकड़ कर, अपने सिर के उपर घुमाया, और घुमाने के बाद, त्री सतनी की छाती पर, उसे जोर से पटक दिया, कुबड़े के गिरने से, त्री सतनी का तीसरा स्थन, छाती के बीतर बैठ गया, और जोर से उपर घुमाने के कारण, कुबड़े की टेडी कमर भी सीधी हो गई, इसी से मैंने कहा कि, अंधा कुबड़ा इतिया दी, यह यद पी देव अनुकुल होने पर सिर्वतर कल्यान ही कल्यान होता है किन्तु फिर भी मनुश्य को सत्पुर्षवा कहना मानना चाहिए कभी किसी से तूटकर नहीं चलना चाहिए जो बात इनने मानकर तूटकर तुम्हारी तरह विभार करता है मैं निश्चे ही विनास के गड़े में गिरता है